बूइन टू एवरिवन जिबाई सबको मेरे तरफ से आज बहुत जुलाई है और मुझे बहुत मेसेज़िस आ रहे हैं और वह सबसे पहले आप सबको हम बाई बोलना चाहता हूं थैंक यू बोलना चाहता हूं बहुत लोगों ने सोशल मीडिया में मुझे मेसेज किया है फे आज मेरे जनम दिन में मैं आप सब को धन्यवाद बोलना चाहता हूं I would like to thank all of you all for wishing me on my birthday thank you मैं आप से एक ही बाद बोलना चाहता हूं कि जब आपका messages आता है जब मेरा जनम दिन हो या जब मैं बिबार था या मेरे खराब समय में या मेरे जनम दिन में मुझे एक चीज हमेशा लगता है कि मेरे संग इतने लोग हैं जो without any agenda अपना बिना स्वार्थ का मुझे याद करते हैं और मेरा बहला चाहते हैं मैं आज आप से on my birthday I would like to say two or three things मैं जादा समय आपका नहीं लोंगा you are all busy people और मैं जानता हूँ कि आपका समय भी कीमती है मैं दो या तीन चीज आपको update करना चाहता था सबसे पहले कि आज से तीन दिन पहले दो या तीन दिन पहले हमारा meeting इंडिया के home minister के साथ हुआ अमिर शास के साथ और हमने अपना demand for greaterty plan clearly रखा है मैं वो गलती नहीं करना चाहता हूँ जो IPFT ने किया था 2018 में कि बिना अपना demand को सामने रखकर मंतरी मंदल में बैठ जाए अगर हम आज अपना demand को सामने नहीं रखते हैं और मंतरी मंदल में बैठ जाते हैं तो कल क्या guarantee है कि हमारा demand पूरा होगा इसके लिए मैंने clearly इंडिया के home minister respected अमिर शास जी को कहा है कि अगर आप चाहते हैं कि हम आपके संग रहें तो पहले आप हमारा demand को clear कीजे हमारा constitutional solution for greater people land हमको चाहिए और उसको छोड़कर हम government में नहीं बैठेंगे मैंने अपने लोगों को promise किया था और ये मेरा promise है और ये मेरा commitment है कि मैं अपने लोगों को कुछ नकुछ देना चाहता हू differ और अपने दो तीन या पांच या दस लीडर के स्वार्थ के लिए मैं अपने लोगों को दोखा नहीं दे सकता हूँ अगर यह होगा तो यह हमारे लोगों के संग विश्वा शखात होगा तो यह मैं पहले से बहुत क्लियर मैंने यह बात आमिर शागर जी को किया है और उन्होंने कहा है दो तीन चीज़ कहा है सिर्फ मुझे नहीं कहा है हमारे संग और नौन लू लीडर्स लोग थे विजयर रंगपल जी थे जंगदिश देबर्मा थे एलोपी अनिमेश देबर्मा थे सी एम पुर्णो चंद्र जमत्या थे एमलेज विश्रकेतु विश्रजीत थे भवरंजन रियांग था रुनिल देबर्मा था रंजी देबर्मा एमले था तो उनको भी यह बात जो हो मिनिस्टर ने कहा है वो पॉजिटिव है लेकिन हम पहले एक्शन को जमीन में दिखना इसको छोड़कर मुझे एक बात और लगता है कि जब तक हमारा डिमान हमें नहीं मिलता है हमें अपना अंदोलन शुरू करना चाहिए आठ तारिक को मादब बारी में एक ऐसा ही मुवमेंट होगा मैं खुद उस रैली में रहूंगा और मैं आप सब को बोलना चाहता हूँ आठ तारिक दो बजे मादब बारी में आप लोग आईए और हमारा ये जो मुवमेंट है इसको हम लोगों प्रेशर रखेंगे गवर्मेंट अप इंडिया में हम वाइलेंस नहीं चाहते हम अशांती नहीं चाहते लेकिन जो हमारा डिमांड है उसके लिए आंदोलन करना प पड़ेगा है मैं चाहता हूं कि सिर्फ आठ तारिक को नहीं 15-16 तारिक को हमारा प्लेणरी सेशन है अधीवेशन है उसमें भी हम लोग पार्टी को पुरा री स्रक्चर करेंगे और पार्टी में उन लोगों को रखेंगे जो पार्टी के बारे कम और दोभा के बारे ज्या करना है मुझे लगता है तीप्रालान मूवमेंट को स्रॉंग करना है अगर तीप्रालान मूवमेंट और हमारा कमिट्मेंट हमारे कम्यूनिटी के साथ रहेगा तभी पार्टी स्रॉंग रहेगा सिर्फ पार्टी में पांच-दस रीडर को कुछ पोस्ट देकर पार्टी कि अब लोगों का विश्वास हैं और मैं आप सबको लॉक लेवल में डिस्टिक लेवल में रीजनल लेवल में सब जोनल लेवल में बात बोलना चाहता हूं कि आप लोग भी अपने एरिया में ग्रीटर तीप्रलाइंड का मुव्मेंट करने के लिए अपने तरीके से शांती से अपना मुव्मेंट वापस शुरू कीजिए यह प्रेशर हमको गभर्मेंट ऑप इंडिया के ऊपर रखना पड़ेगा जब तक हमारा डिमांड हमें नहीं मिलता है इसके बाद मैं आपको यह बात बोलना चाहरा था कि यह जो पिछले थोड़े दिन में न्यूज आ रहा है कि कोई यहां से वहां जा रहा है मैं आप सब को अपील करना चाहता हूं एमडीसी जो मिलेज़ों एमजों आई लाव लॉफ यू आई रिली लाव लॉफ यू आई मैंने सुना है कि कुछ लीडर्स को कोई खरीदने के कोशिश कर रहे हैं कोशिश तो सब करेंगे हमें कमजोर करने के लिए सब कोशिश करेंगे लेकिन यह समय एक दूसरे से कोशिश करेंगे हमारा थांसा को तोड़ने का कोशिश करेंगे लेकिन थांसा तभी टूटेगा जब आप अपना स्वान अपने कंम्यूनिटीश से उपर रखें शी खेयर मैं थिर से कहा कि मैं अपने कुम्यूनिटी को धोका नहीं दे सकता है और मेरे जनम दिनमें मैं आप सब को एक बौना चाहता है कि मैं हुनल gentleman कि पॉलिटिक्स और नहीं करना चाहती है अपने लोगों को कुछ देना चाहता है और मैंने डिसाइड ओभी कर दिया है कि अपने लोगों को कुछ देकर ही मैं जिंदगी में पॉल-डाजनीती से भी और पब्लिक-लाइटसे भी हटना चाहतmental लेकिन अपने आठी खोलने से भी कुछ नहीं मिलेगा तब मिलेगा जब हम लोग दिल्ली में एक आवाज में अपने लोगों के बाले मैंने बात किया है मैंने बहुत बलीदार दिया मैंने बहुत साक्रिफड़ेश किया हैं मैं जानता हूँ कि हमारा तीपरासा सुसाइटी में सबसे देख नहीं पाते हैं आज इसी के लिए हमारा ये कंडिशन है मैं आपको फिर से अपील करता हूं दो तीन मेहना एक दो तीन मेहना अपना स्वार्थ को पीछे रखे और एक होकर हमारा मुव्मेंट को स्टॉप कीजिए मुव्मेंट डरकार है क्योंकि जब तक मुव्मेंट हमें रखे तब ही तक गव्मेंट के उपर प्रिशर रहे और गनमेंट को हम पराशव में रखना है अपने रोक ही को ब में मेले इसको बोल रहा है कि अंदर भी प्रशुर रहे और gospри जमीन में में हम लिज Напрाना लेकिन टरीक होता है अपना डिमांड को शांति से लेकिन प्रेशर रखके करें कि आठ तारिक को मादबबारी में एक ऐसा ही रैली है उसमें मैं बात करूँगा उसके बाद 15 और 16 तारिक को हमारा अधीवेशन है उसमें हम लोग discussion करेंगे कि पार्टी को सब जोनल लेवल से प्रैमरी लेवल से जोनल लेवल से हम लोग उपर उठा कर उठाईंगे और ये पार्टी मैं फिर से बोल रहा हूँ ये पार्टी जाती से बड़ा नहीं हो सकता है तो ये पार्टी की लीज़े लोग भी समझ ले कि जाती is number one party is number two तो यह आप सिद्धान्त रखकर आगे बढ़िए and once again आपने मेरे जनम दिन में all of you all have wished me thank you so much आपने देखा है कि मैं थक चुका हूं लेकिन अपने लोगों के लिए मैं अभी भी खड़ा हूं बहुत थका हूं बहुत लोगों ने गलत चीज कहा है आज मेरे उपर अटक होता है मैं आपका ढाल हूं जिस दिन मैं हट जाओंगा वो जो ढाल है आपका जो शील्ड है जो प्रोटेक्शन है वो नहीं रहेगा आपके उपर डिरेक्ली अटक होता है मैंने आज इतना जहर बीच इतना लोगों ने विश्वास घात किया तभी मैं सवेरे उटकर फाइट करता हूं आपके लिए और क्योंकि आपको प्यार करते हैं और आप भी मुझे प्यार करते हैं इसके लिए आज मेरे जनम दिन में इतने लोग में मुझे विश्किया है बेलाइ बेलाइ नहांबाइ थैंक यू गॉड ब्लेस यू आई लव यू एंड ग्रेटरी प्रलाइन का मुव्मेंट को हमें जारी रखना है कंप्रमाइज नहीं करें यूद आज इवनिंग में मेरे जनम दिन और ड्रॉग्स के लिए ड्रॉग्स के अगेंस्ट एक प्रोग्राम भी है और उनाचल से फे ड्रॉग्स के अगेंस्ट और यूद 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 दो हो हमारा समय तो गया यह आप हमारा आशा है यूद हो यह होप को तोड़ने मत देना बहुत लोग हमें बाटने के कोशिश करेंगे मैं तभी वी कमिटेड हूँ और जो गलती आईपी एफ्टी ने किया दो हजार वह गलती मैं नहीं करने वाला हूँ बिना constitutional solution for a demand of greater tipra land हम लोग सरकार में नहीं बेठेंगे क्योंकि अगर बिना साइन करके बिना agreement होकर हमने government में हम बैठ चुके तो हमें भी खेला जाएंगा यह चांस हम लोग नहीं कर सकते हैं बैलाए बैलाए नहांबाए खुलूंका once again thank you for wishing me on my birthday I love you